हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं Uday K Updates Official YouTube channel पर। दोस्तों, government of India Department of Atomic Energy Bhabha Atomic Research Centre की तरफ से एक ज़बरदस्त वैकेंसी निकली हुई है फ्रेंड्स। तो आइए इस वीडियो में जानते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसका एडवर्टाइजमेंट नंबर ज़ीरो थ्री दो हज़ार तेईस BARC है और ओपनिंग डेट इसका चौबीस अप्रैल है और लास्ट डेट बाईस मई है इसका। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है ये टेक्नीशियन ऑफिसर, यहाँ पर आप वैकेंसी देखते देख सकते हैं, scientific assistant, technician B, group A, group B, group C, यहाँ पे लेवल भी देख सकते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद बात करते हैं ट्रेनिंग स्कीम, यहाँ पर स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग जो कि आईटीआई वालों के लिए है फ्रेंड्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं number of vacancies, category two दो हज़ार नौ सौ छियालीस वैकेंसीज है फ्रेंड्स। फर्स्ट ईयर आपको बीस हज़ार स्टाइपेंड मिलने वाली है, सेकेंड ईयर बाईस हज़ार। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है। तो फ्रेंड्स मैं आपको स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग ग्रेड टू में लेके चलता हूँ। आप देख सकते हैं कैटेगरी टू, यहाँ पर डिप्लोमा की भी वैकेंसीज निकली हुई है फ्रेंड्स। यहाँ से आप देख सकते हैं साइंटिफिक असिस्टेंट बी, यहाँ पर physics, chemistry, computer science, agriculture, horticulture, ये सब डिप्लोमा की वैकेंसीज है। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स, तो friends category number two stipendiary training आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत ही अच्छी वैकेंसी निकली हुई है फ्रेंड्स। यहाँ पर आईटीआई वालों के लिए एसएससी मतलब आपका टेंथ क्लास पास होना चाहिए विथ मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स और आपका आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए इन ट्रेड में। तो फ्रेंड्स पोस्ट कोड है टी आर सेवनटीन जो कि फीटर के लिए है। फीटर में आप वैकेंसी देख सकते हैं टोटल सिक्स नाइन्टी एट, लगभग सात सौ के करीब वैकेंसीज है फ्रेंड्स। इसके बाद टर्नर और मशीनिस्ट दोनों को एक साथ दिया गया है दो सौ तेरह वैकेंसीज। वेल्डर में ninety nine vacancies, mechanic machine tool maintenance पर अठारह वैकेंसीज, इलेक्ट्रीशियन पर भी आपका फ्रेंड्स चार सौ के करीब वैकेंसीज है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक पर टू ट्वेंटी सिक्स वैकेंसीज है। इसके बाद देख सकते हैं फ्रेंड्स इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक पर वन फिफ्टी टू वैकेंसीज है, one fifty two. Refrigeration and air conditioner में नाइन्टी फाइव, ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल में आपका फिफ्टी टू वैकेंसीज है, आप देख सकते हैं। इसके बाद ड्राफ्ट्समैन सील पर फिफ्टीन और यहाँ पर मैसन प्लम्बर कारपेंटर में twenty seven, mechanic motor vehicle में ट्वेंटी फोर, डीजल मैकेनिक में नाइनटीन। इसके बाद plant operator five three two, H S C with physics होनी चाहिए यहाँ पर with minimum sixty percent marks. Plant operator laboratory में आपका H S C with physics, chemistry, maths, biology with minimum sixty percent marks होना चाहिए। मतलब ये आपका ट्वेल्थ में physics, chemistry, maths and biology with minimum sixty percent marks होना चाहिए, मतलब ट्वेल्थ अपने साइंस से की होनी चाहिए। डेंटल टेक्नीशियन हाइजीनिस्ट, यहाँ पर आप देख सकते हैं डेंटल टेक्नीशियन मैकेनिक, यहाँ पर आपका हायर सेकेंडरी और plus two years diploma recognised by dental council of India. तो फ्रेंड्स यहाँ पर दिया गया है trade certificate through national trade certificate, ITI pass out of two year duration और national apprentice certificate, NAC of two year duration under apprentice training scheme और NTC ITI pass of one year plus one year experience after the completion of course और NTC ITI pass out of one year duration plus NAC of minimum one year duration under apprentice training scheme.
यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड्स के बारे में। हाइट 160 सेंटीमीटर और आपका वेट 45.5 केजी होनी चाहिए, मेडिकली फिट होनी चाहिए। एज लिमिट आपका क्लोजिंग डेट को रखा गया है, age limit as on closing date तक आपकी एज क्रॉस नहीं होनी चाहिए। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर बताया गया है कि minimum age and maximum age. आप देख सकते हैं category two stipendiary trainee minimum eighteen और maximum twenty two. Candidate must born not earlier than तेईस पाँच दो हज़ार एक से पहले आपका जन्म नहीं होना चाहिए और बाईस पाँच दो हज़ार पाँच के बाद आपका जन्म नहीं होना चाहिए। यहाँ पर रिलैक्सेशन दिया गया है O B C S C S T को। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स सिलेक्शन मेथड के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर selection method technician B and category two stipendiary training के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट राउंड में आपका प्रिलिमिनरी टेस्ट होने वाला है, सेकंड में एडवांस टेस्ट और थर्ड में स्किल टेस्ट। तो यहाँ पर बात करते हैं फ्रेंड्स, फर्स्ट में the computer based test conduct on all India basis stage, computer base में आपका सीबीटी होने वाला है ऑल इंडिया में। इसके बाद फ्रेंड्स स्किल टेस्ट आपका स्टेज टू में एडवांस टेस्ट, एडवांस टेस्ट होने वाला है। Out of only those candidates qualified in stage one preliminary test. इसके बाद बात करते हैं प्रिलिमिनरी स्टेज, जो कि आपका 20 क्वेश्चन रहने वाला है मैथ्स से, साइंस से 20 क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस से 10 क्वेश्चन। एक क्वेश्चन का आपका थ्री मार्क्स मिलने वाला है और एक गलत करने पर आपका एक मार्क्स कटेगा। इसके बाद बात करते हैं friends, all candidates with less than forty percent marks in general category and less than thirty percent in reserve category will be screen out. मतलब आपका चालीस परसेंट से ज़्यादा लाना है अनरिजर्व में और S C S T O B C में आपका थर्टी परसेंट प्लस मार्क्स लेना के आना है मिनिमम। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स एडवांस्ड जो टेस्ट है, यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा फिफ्टी और यहाँ पर आपका ऑफ टू आवर ड्यूरेशन, यहाँ दो घंटे का ड्यूरेशन मिल रहा है आपको, फिफ्टी क्वेश्चन रहने वाले हैं सिर्फ। टाइम भी अच्छा दिया गया है। Merit list will be prepared after stage two based on the scores obtained in stage two. यहाँ पर एक आपका राइट आंसर में आपका थ्री मार्क्स है और एक रॉन्ग आंसर में आपका एक मार्क्स डिडक्ट कर लिया जाएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर भी नेगेटिव मार्किंग है। इसके बाद skill test, the number of candidates shortlisted for skill test depend upon the number of candidates qualifying for stage two but will not exceed four to five times. मतलब आपका जितना भी पोस्ट है टोटल, मान लीजिए 200 पोस्ट है, 200 पोस्ट का चार या पाँच गुना कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, आप समझ सकते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर दिया गया है candidate with lower negative marks in stage two placed higher, मतलब आपको नेगेटिव कम से कम करनी है फ्रेंड्स और आपका मार्क्स अधिक से अधिक होना चाहिए।
इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स how to apply. आपको BARC online exam dot com इस वेबसाइट पर जाना है, वहाँ पर आपको पेमेंट कर देनी है, सब कुछ फिलअप करके। और यहाँ पर फ़ोटो के बारे में इंस्ट्रक्शन दिए गए फ्रेंड्स। आपका एक personal valid email ID, mobile number होना चाहिए फ्रेंड्स। इसके बाद फ़ोटो के बारे में बात करते हैं। Image should be size of 165 into one twenty five pixels in J P G, J P G format and should not exceed 50 K B. Signature should 80 into one twenty five pixels J P G, not exceed 20 K B. Signature 20 K B में होना चाहिए। इसके बाद बात करते हैं friends, the candidate must ensure that photo and signature are clearly visible, मतलब फ़ोटो सिग्नेचर एकदम साफ सुथरा दीजिएगा फ्रेंड्स। तो बात करते हैं यहाँ पर फ्रेंड्स फ़ीस के बारे में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप फ़ीस देख सकते हैं, कैटेगरी वन, कैटेगरी टू जो कि आई टी आई वालों के लिए है रुपीज़ एक सौ, और यहाँ पर S C S T P W D women को छूट दिया गया है फ्रेंड्स। और इसके आगे बात कर देते हैं फ्रेंड्स, बॉयलर अटेंडेंट की भी पोस्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं टेक्नीशियन बी में आपका बॉयलर अटेंडेंट का पोस्ट है, टोटल चौबीस पद है कुल। यहाँ पर आपका एसएससी मतलब tenth plus second class boiler attendant certificate होना चाहिए। इसके बाद बात करते हैं फ्रेंड्स सेंटर कहाँ पर दिया गया है इसका। फ्रेंड्स सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया बेसिस पर यहाँ पर आपका सीबीटी होने वाला है, तो आप चूज़ कर लीजिएगा जो भी आपका नज़दीकी सेंटर रहेगा फ्रेंड्स। आपको थ्री सिटीज़ चॉइस करने करना है यहाँ पर। और यहाँ पर आपको बताया गया facility to download admit card available before the examination on the website of this centre. आपका एग्ज़ाम से पहले एडमिट कार्ड आ जाएगा। Addition to the admit card, it is mandatory to carry at least two passport size front face recent color photograph and any of the following original valid ID. मतलब आप एग्ज़ाम के दिन दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो और एक आईडी कार्ड ओरिजिनल ले जाइएगा, आधार, वोटर, पैन, ड्राइविंग जो भी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं category two stipendiary trainee technician grade C grade B, यहाँ पर आपकी लेवल थ्री और लेवल फोर की पोस्ट होने वाली है फ्रेंड्स। आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मतलब आपकी तनख्वाह कितनी होने वाली पच्चीस हज़ार पाँच सौ लेवल फोर में और लेवल थ्री में इक्कीस हज़ार सात सौ। एंड यहाँ पर आपको अदर फैसिलिटीज़ भी दिया जाएगा फ्रेंड्स।
यहाँ पर फ्रेंड्स सर्टिफिकेट्स के परफॉर्मेंस हैं जो कि S C S T O B C के लिए होता है फ्रेंड्स। आप अपना सर्टिफिकेट भी बनवा लीजिएगा और इस वैकेंसी को ज़रूर फिल कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।